जय हिंद दोस्तों, फ्री नॉलेज 1998 चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आपको सही समय पर मिलती रहे। दोस्तों आज मैं आपके लिए संविधान के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आपके लिए परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी हो सकते हैं। दोस्तों आपके लिए अभी NTPC और railway डी ग्रुप के पेपर अपकमिंग में है। दोस्तों आप ये संविधान के क्वेश्चन मोस्टली याद कर लें दोस्तों, ये आपके लिए बहुत ही आवश्यक हो सकते हैं और ये आपको देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको अपने क्वेश्चन की ओर ले चलता हूँ। तो दोस्तों ये रहा पहला क्वेश्चन, कंपनी का शासन कब से कब तक चलाया गया था? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला, कंपनी का शासन 1773 से 1856 तक चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर चौथा, बंगाल का प्रथम governor general Lord Warren Hasting था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ताज का शासन कब से कब तक चलाया गया था? ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, तो इसका आंसर होगा नंबर दूसरा का अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर पहला, भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल का जनक माना जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला, लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1919 का भारत शासन अधिनियम जाना जाता था? तो इसका आंसर होगा नंबर दूसरा दोस्तों, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के नाम से 1919 का भारत शासन अधिनियम जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, करो या मरो का नारा कौन से सन में दिया गया था? करो या मरो का नारा कौन से सन में दिया गया था? दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर तीसरा, 1942 में महात्मा गांधी के द्वारा करो या मरो का नारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वेवेल प्लान आया था? तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर चौथा, 1945 में भारत में वेवेल प्लान आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कैबिनेट मिशन आया था? तो दोस्तों भारत में कैबिनेट मिशन 1946 में आया था, तो इसका आंसर होगा नंबर तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान में कुल कितने सदस्य थे? तो दोस्तों भारतीय संविधान में कुल 389 सदस्य थे, तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा की पहली बैठक कब आयोजित की गई थी? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर तीसरा, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक आयोजित की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान सभा में पहले स्थायी अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया था? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा में पहले स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संचालक समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों संचालक समिति के अध्यक्ष के एम मुंशी थे। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारूप समीक्षा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों प्रारूप समिति समीक्षा समिति के अध्यक्ष थे एन के अय्यर। तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर होगा नंबर चौथा दोस्तों, पंडित जवाहरलाल नेहरू संघीय संविधान समिति संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रांतीय संविधान समीक्षा के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला, सरदार वल्लभ भाई पटेल। दोस्तों ये थे प्रांतीय संविधान समीक्षा के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मौलिक अधिकार और अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर है दोस्तों नंबर पहला, सरदार वल्लभ भाई पटेल मौलिक अधिकार और अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों इसका आंसर है नंबर तीसरा, जे बी कृपलानी झंडा समिति के अध्यक्ष थे। दोस्तों एक बात याद रखना, अभी मैंने आपको पांच अध्यक्ष के रूप में पांच अध्यक्ष बताया हूँ। दोस्तों ये पांच अध्यक्ष को आप अच्छे से याद कर लें, ये पांच अध्यक्ष परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं दोस्तों। ये अध्यक्ष को आप याद कर लें, आप ये आपको ये देखने के लिए मिल सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर तीसरा, बी आर अंबेडकर को भारतीय संविधान का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान को अंकित करने की तिथि थी। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को अंगीकृत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला। दोस्तों यहाँ एक मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पे होना था 1950। तो दोस्तों इसका आंसर है 24 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान की अंतिम बैठक हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के मूल संविधान में कितने भाग हैं? तो दोस्तों इसका आंसर है नंबर दूसरा, भारत के मूल संविधान में दोस्तों 22 भाग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर दूसरा, तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान निर्माण में कितना समय लगा था? तो दोस्तों इसका आंसर है नंबर तीसरा, भारत के संविधान में दोस्तों दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय गान को अंगीकृत किया गया था। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर दूसरा, 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को अंगीकृत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के सदस्यों ने भारत के संविधान का प्रारूप तैयार किया, वे थे। तो दोस्तों इसका आंसर है नंबर तीसरा, विभिन्न प्रदेशों और विधानसभाओं से चयनित थे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान का मसौदा तैयार करने वाली समिति ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों इसका आंसर है नंबर चौथा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे संविधान मसौदा समिति के अध्यक्ष दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान को तैयार करने के लिए कितनी समितियों का गठन किया गया था? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर तीसरा, सत्रह समितियों का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर चौथा, भारतीय संविधान दोस्तों अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है। दोस्तों इसमें कभी-कभी ऑप्शन दिया रहता है अंशतः अंशतः लचीला, अंशतः अंशतः कठोर, तो उनमें से एक नहीं लगाना दोस्तों, दोनों में कर आपको टिक करना है, अंशतः कठोर और अंशतः लचीला। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका तात्पर्य क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर दूसरा, उसका कोई राज्य स्तर पर धर्म नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन जुलाई 1946 में गठित संविधान सभा के सदस्य नहीं थे? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर तीसरा, दोस्तों महात्मा गांधी 1946 में गठित संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान निर्माता सभा में संवैधानिक सलाहकार था? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर चौथा, B N Rao. Next question है, संविधान के निर्माण निर्माण में निम्न में से कौन सा दल शामिल नहीं था? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर चौथा, हिंदू महासभा संविधान के निर्माण में शामिल नहीं था दोस्तों। नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किस राजनीतिक दल की स्थापना स्वतंत्रता से पूर्व हुई थी? तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर तीसरा, भारत का साम्यवादी दल, इसकी स्थापना दोस्तों स्वतंत्रता से पूर्व ही हो चुकी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश का संविधान संवैधानिक नाम क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर दूसरा, भारत अर्थात इंडिया। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए है दोस्तों, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये है दोस्तों आपका क्वेश्चन जो आपको इसका आंसर बताना है दोस्तों कमेंट बॉक्स में। तो क्वेश्चन है दोस्तों, स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे? ऑप्शन है दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अब्दुल कलाम और डॉक्टर बी आर अंबेडकर. दोस्तों इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मेरे वीडियो को लाइक करें। दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी आपके लिए और संविधान के क्वेश्चन, इंपोर्टेंट क्वेश्चन को लेकर आता हूं दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।